नमस्कार दोस्तों मैं सौरव आप सभी का स्वागत करता हूँ आरस एंटेटेन्मेंट की बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपेल 2018 की बहुत बड़ी अपडेट के वारे में दोस्तों इस निउस के बारे में आप जानते नहीं हैं लेकिन इस रूल के बारे में आप जरूर जानते हैं और ऐसा अब आपको सायद आईपेल 2018 में देखने को ना मिले वो इसलिए क्योंकि VCCI और सभी टीम के टीम मेनेजमेंट को लेकर तकरार हुई है और जिस तकरार का कारण है ये रूल इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में साथ ही साथ क्रिकेट में ही ऐसे फिल्लिंग की जा सकती है यानि boundary के पहले बॉल को पकड़ कर boundary पार करने से पहले हवावा फेक सकते हैं और boundary पार करने के बाद आप मैदान के अंदर दोवारा से लॉट कर इस बॉल को पकड़ सकते हैं यानि इसको catch बना सकते हैं और इस catch को ले सकते हैं दोस्तों अभी तक तो ऐसा होता था और ऐसा हो रहा है लेकिन क्या ये IPL 2018 में देखने को मिलेगा ये suspense बना हुआ है दोस्तों आपकी क्या opinion है इसके उपर क्या BCCI को कोई rule बनाना चाहिए या नहीं या फिर मैच में जितना मज़ा आता है ऐसी फिल्डिंग को देखकर इतने अच्छे catches को देखकर ऐसे ही जारी रखना चाहिए कमेंट बॉक्स में अपनी opinion है में ज़रूरत है और IPL 2018 से related कुछ और latest videos और latest news सबसे पहले पाने के लिए अब अभी channel यानी आर्स entertainment को subscribe करें धन्यवाद